दिनाग 24 फरवरी 2023 को जन्पत प्रयाग राज के थाना धूमन गन छेतर के जैन्ती पुर्ण में शिरी उमेश पाल और उनके दो सुरक्षा कर्मी के ऊपर जानलेवा हमला की घटना कारिद की गई थी इस घटना में शिरी उमेश पाल एवं एक सुरक्षा कर्मी की दुखत मृत्य हुई एवं एक सुरक्षा कर्मी का इलाज चल रहा है जिनकी कंडिशनर भी प्रिटिकल है इस घटना के संबंद में 24 बटा 25 की रातरी और 25 तारिकी सुभा शिरी उमेश पाल की पत्नी के दौरा मुकदमा बंजी कृत कराया गया धारा 147, 148, 149, 302, 307, 506, 344 भादवी विस्पोटक पतार्थ अधिनेयों की धारा 3 एवं 7 CLA Act के अधर गत इस मुकदमे में माफिया अतीक एहमद, माफिया की पत्नी शाहिस्तपरवी, माफिया का भाई अशिरफ, एवं इनके अन्य पुत्र, ये साजिश करता के रूप में नामज़त है एवम माफिया अतीक एहमद का एक पुत्र एवम दो नामजद इनके साथी वा नौ अन्य अग्याद साथी के विरुद मुकदमा पंजीकृत किया गया है इस मुकदमे में जन्पत प्रयागराज की पुलिस की दस्टी में इसमें इन अपराधियों के ढूंडने तलाशने और इनके विरुद कठोर्तम का रही करने के लिए इस समय जगे जगे दबिश दे रही हैं लोगों से कूश्टाच कर रही है और आज पुलिस कमिशनर जन्पत प्रयागराज मैं यहां की जन्दा को आश्वस्त करना चाहता हूं कि इस जगन्य कांड में इस दुखत कांड में जो भी माफिया और माफिया के साथी समलित हैं उनके विरुद पुलिस की कठोर्तम कारवाही अमल में लाई जाएगी जो क भरशे के लिए एक नजीर बनेगी